Thank you Bela ji, आपका शुक्रिया, आपकी टीम का शुक्रिया, आपने हमारा इस तरह इस्तकबाल किया ऑर्केस्ट्रा के साथ, आपने इस म्यूजिक के साथ, क्योंकि म्यूजिक भी इंसान की एनर्जी को उठा के रख देता है। वो सही कहते हैं कि music is the language of love. क्या क्या बात है, क्या क्या बात है। इसके ऊपर आपके साथ भी एक दफ़ा हम जरूर शो करेंगे। ये जो मुल्क की यूथ है, ये ऑडियंस, ये स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स हैं आप लोग, क्या पढ़ते हैं आप लोग? स्टूडेंट्स हैं लेकिन क्या पढ़ते हैं उनको नहीं पता। शायद यही इसी कश्मकश में हमारे मुल्क के नौजवान इस वक्त राइट लेफ्ट घूम फिर रहे हैं, लेकिन फिर भी मुल्क का फ्यूचर ब्राइट है। ग्यारह बज गए हैं, आप समा पर आ गए हैं। अब एक अच्छा सा समा हमने मिल के बांधना है। ग्यारह से बारह का वक्त आपका नहीं, मेरा नहीं, हमारा है। इसमें हमारे शो के अंदर हमारे गेस्ट से हम करेंगे मज़े मज़े की बातें, एंटरटेन भी होंगे, कुछ सीखेंगे भी। बाकी कुछ सीखना नहीं सीखना वो तो आपके ऊपर ही डिपेंड करता है। हम तो अपना शो कर देंगे। तो ऑडियंस क्या आप तैयार है? क्या बात है। इस शो में ये बहुत से सवाल पूछते हैं मज़े मज़े के, कभी इनके सवाल थोड़े पुठे भी हो जाते हैं जो फिर हमें एडिट भी करने पड़ते हैं, तो बाद च इन्हां समझाना भी पैंदा है। लेकिन क्या करें, इसी तरह ही बच्चे सीखते हैं। तो शो को आगे लेकर चलेंगे और बुलाएंगे हमारे आज के गेस्ट को, जिनका अगर मुझे इंट्रोडक्शन करवाना हो ना तो I think मेरा जो स्लॉट है ना एक घंटे का, बेला जी वो स्लॉट ही मुक जाएगा, तो उन्होंने इंट्रोडक्शन नहीं मेरे को होना। एक टीचर, एक म्यूजिक प्रोड्यूसर, एक लिरिसिस्ट, एक राइटर, एक film maker, event manager, art director, speaker, voice over artist, actor. मैं उनमें की करा, शो कर लवा या इंट्रोडक्शन करावा? He is full of diversity. आपकी भरपूर तालीम, आपकी मोहब्बत के साथ बुलाना चाहूंगा शहजाद नवाज। माशाल्लाह, ये ऑरा, ये पॉजिटिविटी और ये लुक, क्या लुक है इनकी। लुक के लिए तालियां एक दफा।
कैसे हैं आप? ठीक है?
मैं I don't know.
Have a seat.
Thank you. क्या बात है, welcome to Had Kardi.
It is a pleasure.
माशाल्लाह, पाकिस्तान में आप पैदा हुए, फिर उसके बाद यूएई में आप रहे, उसके बाद आप अमेरिका में रहे, अमेरिका के बाद वापस अपने आप मुल्क आ गए, आज हद कर दी में।
<laughs> यही तो हद कर दिया मैंने।
ये आपने हद ही कर दी। ये कैसा कैसा सफ़र रहा ये पाकिस्तान में? अब तो लोग जहां मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, पिछले साल तकरीबन आठ लाख लोग मुल्क छोड़ के चले गए, आप यूएई अमेरिका छोड़ के वापस आ गए, इसकी क्या वजह?
देखें, आठ लाख वाली जो बात है ना, तो पच्चीस छब्बीस करोड़ में आठ लाख को अगर परसेंटेज में देखें तो it's very normal. Pakistan के अंदर सिक्स मिलियन लोग on a daily basis transit में रहते हैं एवरी डे कहीं ना कहीं, तो it's not a big number.
किसी भी नैरेटिव को देखने का जाविया होता है। जो जा रहे हैं वो भी अल्लाह की ज़मीन है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, हिजरत बरहक है, लेकिन तालीम के हसूल के लिए बाहर जाना, ये हमने अपने बड़ों से भी देखा और हमारे नेशनल लीडर्स को भी देखा। हमने अल्लामा इकबाल को देखा, हमने कायद आज़म को देखा। They went abroad for studies, so I went abroad for my studies.
Right.
वापस इसलिए आया कि वो कहते हैं, मेरे मामा जी शायर थे, he was a national poet, उनका एक शेर है कि ज़मीन महफूज रखो, बेज़मीनी से अमां मांगो, कि पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारो। तो I think वो मुझे मट्टी की जो मोहब्बत है वो रची हुई है, वापस ले आई और हम इधर हैं। हाँ जी,
क्या बात है, इतनी चीज़ें आप एक टाइम पर करते हैं, एक कोई एक करियर मुझे नहीं लगता आप लेकर चलते हैं। You believe in diversity, कि आपको एक चीज़ से किक नहीं मिलती, इसकी वजह क्या है? क्योंकि हमें तो सुनने को मिलता है ना यार, एक चीज़ पे फोकस करो, एक चीज़ पे फोकस करो।
नहीं ये <laughs> ये एक चीज़ ही है, आइडिया, बाकी तो उसकी सिर्फ फॉर्म्स हैं, एक्सप्रेशंस है ना, चाहे विजुअल आर्ट्स है, चाहे कम्युनिकेशन आर्ट्स है, चाहे परफॉर्मिंग आर्ट्स है, चाहे चाहे फाइन आर्ट्स है, ये है तो मरहून मिन्नत एक आइडिया की, एक ख़याल की, बुनियादी ख़याल। बाकी तो you find expressions ना, कभी आपने वुड में कर लिया कुछ, कभी आपने कपड़ों में कुछ कर, मिसाल दे रहा हूँ, किसी ने गा, गा, गाया अपनी आवाज़ के साथ, किसी ने रिसाइटल्स किए। माँ को ले लीजिए, माँ एक बीवी भी तो होती है, एक वो उसका किरदार है, और ख़ुद माँ भी होती है, किसी की बहन भी होती है, बेटी भी होती है, किसी की सास भी होती है, तो ये किसी की दोस्त होती है।
प्लीज प्लीज,
तो ये सारे जितने उसके जो मोल्ड्स हैं और मूड्स हैं और इंटरैक्शंस है, इंटरफेस है, ये एक ही शख्स का तो है। या एक ही शख्स को ले लीजिए जो हंसता भी है, रोता भी है, परेशान भी होता है, खुश भी होता है। तो ये जितनी आपको एक्सप्रेशंस नज़र आएंगे एक ही इंसान में से हैं। तो जब आपके मिजाज में इतनी इतनी आपकी सतहें हैं तो काम में भी हो सकती है।
कितनी प्यारी बात की और कितने प्यारे तरीके से इसको आपने समराइज कर दिया कि अगर हमारे इमोशंस में इतनी डाइवर्सिटी है, हमारे अंदर एज ह्यूमंस इतनी डाइवर्सिटी है, तो हम अपने काम में डाइवर्सिटी क्यों नहीं ला सकते?
जी
और वाकई जब हम अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हैं एक चीज़ पे, तो वो फिर हमारा एक लिमिटिंग माइंडसेट होता है, और ग्रोथ माइंडसेट होना चाहिए कि I can grow and I can explore many things.
बिल्कुल ऐसा ही ji, as long as you can do justice with what you want to do, और people are people और your clients depending, आपका मेजर वो है, अगर उनको पसंद आ रहा है तो उसका मतलब है आप कामयाब हो गए अपनी उस काविश में।
वाह, very nice, very nice.
जी Ji,
I think ये मैंने वाकई इनको जो कहा कि today there is a lot for them to learn, तो I hope कि ये ना ये आपकी बातों को सुने और उनको समझे भी।
<laughs> I hope so, I hope.
और इसी से मैं आगे बात को लेके जाना चाहूँगा कि एवरीवन नोज़ कि आपको इस मुल्क से बड़ी मोहब्बत है, हमें भी है, लेकिन एक जो पेट्रियाटिज्म आपके अंदर हमेशा देखने को मिली है, that is extremely something that has to be appreciated. लेकिन आज हमारा मुल्क अपने घुटनों पे आ गया। Where did we go wrong?
मैं समझता हूँ इंडिया के मुकाबले में हमने अपना जो आइन था, अपना दस्तूर बहुत देर से लाए। हम घुटनों पे इसलिए हैं कि मैं आपसे अगर सवाल पूछूं कि अगर आपको ये मुझे इस वक्त या इनको प्रूफ करना पड़े कि मैं कैसे मान लूं आप पाकिस्तानी हैं, कुछ प्रूफ दिखाएं, तो आप क्या दिखाएंगे?
ID card.
ID card. और अगर मैं आपसे कहूं कि आप प्रूफ करें कि आप मुहिब वतन हैं, इसका डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दें, तो आप क्या दिखाएंगे?
कुछ भी नहीं है।
मैं आपको बताता हूं, आपका एनुअल टैक्स रिटर्न,
अरे
ठीक है, हम घुटनों पे आए नहीं।
वेरी nice, you are a wealth of knowledge. तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जितनी हमारी उम्र है, पिछले तीस सालों में आपने कहा है कोई एक लीडर को कि यार ये लीडर आया है मुल्क में?
नहीं,
ऐसा नहीं हुआ कि आपने पिछले तीस पैंतीस साल में कहा हो यार वाकई
मैं जानता हूं, मैं मेजॉरिटी टॉप पॉलिटिशियंस को जानता हूं। मैं खुद गवर्नमेंट में रहा हूं as a adviser to the prime minister, मैंने करीब से देखा है। लेकिन मैं <laughs> अक्सर कहता हूँ मैंने बहुत बड़ी बड़ी जगहों पे बहुत छोटे छोटे लोगों को देखा है। और ये I think, और ये ये मैं आपको बताऊं, ये माशरे का ना हमारा अलमिया है।
अरे
जिस ज़माने की किताबें मैं पढ़ता हूँ, जो मैं पाकिस्तान के जो इलस्ट्रस पर्सनालिटीज़ हैं जिनकी मैं बायोग्राफीज़ पढ़ता हूँ या ऑटोबायोग्राफीज़ पढ़ता हूँ, वो वो थे जो हमारे फॉर्मेटिव ईयर्स में थे, फिफ्टी नाइनटीन फिफ्टीज़ नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर वो यहाँ थे। उनकी मैं जब पढ़ता हूँ ना किताबें, तो मुझे नज़र आता है कि वो हिस्ट्री ये बताती है कि छोटे छोटे घरों में बहुत बड़े बड़े लोग पैदा होते थे और अब बहुत बड़े बड़े घरों में बहुत छोटे लोग पैदा होते हैं। क्या? तो ये फ़र्क आ गया। हमने हर चीज़ के साथ हद कर दी है, हद कर दी है।
हद ही कर दी, हद कर दी वाकई। आपने अहमद शहजाद साहब के डेब्यू ड्रामा में अब स्टार्ट किया, फिर आपने महविश हयात के साथ भी, अहमद जहांजेब, फिर आपने महविश हयात के साथ भी काम किया हुआ है, फ़हद मुस्तफ़ा साहब के प्रोडक्शन हाउस में भी आपने काम किया हुआ है,
अहमद जहांजेब the singer जी, उसका पहला प्रोडक्शन मैंने किया था।
पहली फ़हद भाई की पहली प्रोडक्शन आपने की।
हाँ,
लेकिन आप इस इस सब के बावजूद बहुत चूजी हैं अपनी एक्टिंग को लेके। Why is that?
मैं नहीं, ये नहीं, आ, नहीं, ये नहीं है मसला।
टाइम नहीं मिलता या दिल नहीं चाहता बहुत ज़्यादा एक्टिंग करूं?
मसला ये है कि जो भी चीज़ आप अपनी मजबूरी बना लें वो फिर आपसे कॉम्प्रोमाइज़ करवाती है। जो
जो भी चीज़ आप अपनी मजबूरी बना लें वो फिर आपसे कॉम्प्रोमाइज़ करवाती है।
हाँ, चाहे पैसा हो चाहे पेशा हो, फ़र्क नहीं पड़ता, महबूबा हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। I think <laughs>
इस पे ज़रा इनसे बात करेंगे, ये जानू जानू कौम है, आजकल के बच्चों के जानू के मसले।
जानू का हाँ,
इस पे भी मैं चाहता हूँ आप जैसा एक जो है ना, ये रातों के पैकेजों ने बिगाड़ दिया, आपके तो टाइम पे पैकेज नहीं होता होगा।
हम पे भी बचपन गुजरा था कभी। नहीं, पैकेज नहीं होता था, लेकिन हमारे ज़माने में मोहब्बत के कश्त काटे जाते थे, बखूबी किए हैं।
आए होए होए।
आपके ज़माने में मोहब्बत,
आजकल देखें, आजकल की क्या मोहब्बत है, व्हाट्सएप पे बात हुई, व्हाट्सएप पे ख़त्म होके ब्लॉक हो गए, ये कौन सी मोहब्बत है? <laughs>
तो आपके ज़माने में ब्लॉक कैसे होता था अगर किसी को होना हो?
वो सीधे आके भराई कुटदे थे लोगों दे।
अच्छा भाई कुटते थे।
<laughs> मैंने आज तक जाके किसी से काम नहीं मांगा,
अच्छा नेवर
नेवर। मेरा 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 मानना ये है कि जो मेरा एचआर डायरेक्टर है वो तो अल्लाह है, वो है ना जी।
यार, वेरी नाइस
नहीं, हम ये मैं हकीकत है, दुनिया में कोई ऐसा हिंड्रेंस या ऑब्स्टेकल है ही नहीं जो आपको आगे की तरफ ना लेके जाए। वो किसी ने किसी को बड़ी मज़ेदार बात की कि उस्ताद और ज़िंदगी का फ़र्क बता रहा था। उसने कहा उस्ताद पहले पढ़ाता है फिर इम्तिहान लेता है, ज़िंदगी पहले इम्तिहान <laughs> लेती है फिर पढ़ाती है, है ना? ये फ़र्क है, ये फ़र्क है। तो I guess I been lucky कि मैं मैंने वो जो शागिर्दी की है, ज़िंदगी की भी की है और उस्तादों की भी की है।
वेरी नाइस।
हाँ,
तो मैं अब ये भी पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान में फिल्म्स बनती हैं, पहले ही मैं इतनी सी तो फिल्म्स बनती है हमारी इंडस्ट्री, जो सिनेमाज भी थे वो भी शादी हॉल बन गए हैं काफ़ी, क्योंकि ऑफ कोर्स उनके लिए भी बिजनेस है, और जब कुछ बनती भी है तो सेंसर बोर्ड अपना काम दिखा देता है। तो इस पर आपका क्या कहना है, ये ज़िंदगी तमाशा जैसी फिल्म्स बैन होनी चाहिए, ये जो सेंसर बोर्ड?
मेरा पर्सनल व्यू है कि देखें, फिल्म बनाते हुए आपको उस माशरे के अकदार का ख्याल रखना चाहिए, सेंसिटिविटीज़ पता होनी चाहिए और सेंसर कोड पता होना चाहिए।
ठीक।
बड़ा सिंपल है पढ़ने के लिए, और वो सोच के लिख के बनाएं। क्या लेकिन क्या ज़रूरी है? मैं ये मैं अपनी राय दे रहा हूँ, वो बहुत बड़े डायरेक्टर है जिनकी फिल्म का आपने नाम लिया।
नहीं नहीं अब बिल्कुल
क्या ऐसा सब्जेक्ट लेना जिसकी वजह से पहले कोई चीज़ बैन हो, फिर उसके ऊपर पूरी दुनिया में वावेला हो, हमारी जग हसाई हो, ज़रूरी है? यानी सेविंग फेसेस जब बनी तो वो एसेट के ऊपर थी ना कि ख़वातीन, और यह हकीकत है, होता है।
बिल्कुल होता है।
किसी कल परसों ही मेरी किसी से एक एकेडमिक बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान पे औरतों पे वायलेंस बहुत होता है। मैंने कहा बिल्कुल दुरुस्त, और इसके लिए वुमेन प्रोटेक्शन बिल पाकिस्तान में आया है। I totally support that, yes. Punjab के अंदर तो और ज़्यादा यानी स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स आ गई हैं कि even a wife can call for protection against domestic abuse. तो जिनसे मेरी बात हो रही थी वो एक थिंक टैंक को रिप्रेजेंट करती है। मैंने कहा लेकिन आपको पता है आपके मुल्क का डाटा क्या है? 911 पे सबसे ज़्यादा कॉल डोमेस्टिक वायलेंस की आती है अमेरिका में, और हमसे ज़्यादा है। तो कहने का मतलब है हम ये बुरा फेस क्यों दिखाते हैं? और अगर उस फिल्म मेकर की मिसाल है जिन्होंने ये फे, सेविंग फेसेस बनाई थी डॉक्यूमेंट्री, अगर मेरी औरत की, पाकिस्तानी औरत की बेहतरी के लिए बनाई थी तो उर्दू में बनाती ना, यहाँ चलाती ना। तेज़ाब तो यहाँ के लोग फेंक रहे थे, अंग्रेज़ी में बना के ऑस्कर ले लेना कोई बड़ी बात नहीं है। अपने मुल्क को गाली दे के तमगा ले लेना मेरे नज़दीक कोई बड़ी बात, ये मेरी ज़ाती राय है। दूसरा, आपने वो फिल्म बनाई थी, उर्दू में बनाती या पूरे पार्लियामान को, आपको पता है पूरी असेंबली यानी सौ सेनेटर्स, बाकी एम एन एज और चारों सूबों की मिला के कोई करीब 1391 या 92 टोटल पार्लियामेंटेरियंस है पाकिस्तान में। आप उनको इसी तरह के हॉल में बिठाते, उनको वो फिल्म दिखाते और लॉ मेकिंग कराते ना। आप कहते देखो ये रियलिटी है, ये देखो इस मुल्क के अंदर कवानीन, क्योंकि पार्लियामेंटेरियन का काम क्या है, कवानीन बनाना, वो आपका वोट लेके ज़्यादा क्यों है? अच्छा आपने वो नहीं किया। हुकूमत को शर्म आ जानी चाहिए थी। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने बजाय इसके ऊपर असेंबली के अंदर या किसी स्टैंडिंग कमेटी को कहता नेशनल असेंबली की या सेनेट की, वो उस फिल्म मेकर को पीएम हाउस के अंदर डिनर पे बुला रहा है। हम यहाँ पे क्लेम कर रहे हैं पाकिस्तानी फिल्म मेकर को ऑस्कर मिला है, कनाडा क्लेम कर रहा है हमारे सिटीजन को मिला है। We live in denial.
और मिला क्यों है वो नहीं हम देख रहे।
हम ये, मैं ये कहने की मैं मुराद थी जो ये बैन क्यों होती है दुनिया में कोई चीज़ भी, इसलिए बैन होगी कि आप उसके लॉस के अगेंस्ट जा रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। आपको बनाने से पहले सोचना चाहिए आप क्यों ऐसे सब्जेक्ट बना रहे हैं जिससे सिविल ऑर्डर का इशू हो, लोगों के रिलीजियस या पर्टिकुलर कल्चरल सेंटिमेंट्स हर्ट हों। मत बनाएं ना, अच्छी फिल्म बना लें, कोई और बना लें, एक ही सब्जेक्ट है। क्या आपने, मतलब मैं बोलना नहीं चाहता फिर वो एक लिबरल तबका गालियां देना शुरू हो जाता है, बट एक मसला और मसाइल है ना। ढाई करोड़ बच्चा पाकिस्तान में स्कूल नहीं जाता, उसके ऊपर बनाओ ना, लेकिन वो कंट्रोवर्शियल नहीं होगी ना, मज़ा नहीं आएगा। तो ये हम खुद करते हैं, हम कितने हम मासूम बन जाते हैं। We are very smart. मैं इंडिया की मिसाल देता हूँ, आप एक सीन देख रहे होंगे, फोरग्राउंड में हीरो और हीरोइन बैठे हैं या खड़े हैं, बाजार का सीन है, पीछे दूर आपको गोरे नजर आ रहे हैं, वो दिखाए जाते, वहां रखे जाते हैं कि आपके अरे अरे यहाँ तो फॉरेनर्स आते हैं, अरे ये तो बड़ा वो, ये बाय बाय डिजाइन होता है, ये सब लाइन मैसेजिंग होती है। तो वो अपनी कल्चरल एम्बेसडरशिप कर रहे हैं। Their film is very strong in representing India as a culture, as a country. तभी वो दो स्टेजेस पे गए। पहले उन्होंने पहला स्टेज था मेड इन इंडिया, अब वो दूसरे स्टेज में है मेक इन इंडिया, क्या आओ इधर इन्वेस्टमेंट करो। हम यहां से क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वो फिल्में जो यहां बैन हो जाती हैं। तो आप जैसा दिखाओगे, आप दिखाओगे कि मैं पढ़, आप तो उनको तो यही लगेगा मैं और आप भी ऐसे ही हैं, अनरीजनेबल लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, जाहिल हैं, एक्सट्रीमिस्ट हैं, हमारे पास लैटिट्यूड नहीं है। आप तो ये मैं तो फिल्म मेकर्स नहीं समझते कि कितना बड़ा रोल अदा करते हैं वो मुल्क के तशख़्ख़ुस के लिए। मैं ये नहीं कह रहा झूठ दिखाओ सब अच्छा है, लेकिन यार कुछ अच्छा भी तो हो गई ना, तभी तो तुम भी रह रहे हो यहाँ, वरना क्यों रह रहे हो आप?
वाह,
बट ये लोग तो आ जा सकते हैं।
मैं इसी इसी बात से आगे बात को लेके जाना चाहूँ, क्योंकि इटसेल्फ हमारा शो इतने लोग देखते हैं, मेजॉरिटी यूथ देख रही होती है, कि ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है टू डेवलप अ पर्सपेक्टिव।
जी
Movie industry is like a mafia, Hollywood is like a mafia. Sixty seventies eighties की सारी मूवीज में विलन रशिया से होता था कोल्ड वॉर की वजह से। आप हॉलीवुड की पिछली सोलह सालों की मूवियां देख लें, सारे विलन पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से हैं।
उसकी वजह है ना कि 1954 में सीआईए ऑफिशियली उसने रिकग्नाइज किया film film as a narrative for information operations.
There you go. हाँ,
तो 54 में सीआईए आए। अभी आप इंडिया में देख लें वो जो बनाते हैं, हम नहीं बना पाए।
तो you can hypnotize people for three hours.
Of course of course of course जी,
We have to talk about these things. आप नेशनल टेलीविजन पे भी देखें ना, सिवाय ब्लेम गेम के, वो उठे ਉਹਨੂੰ ਚਪੇੜਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, वो उठ के उसको ਲੱਤ मार रहा है, वहां से गाली गलौज चल रही है, बीप बीप बीप, टॉक्सिसिटी हम दिखा रहे हैं।
हमारा कल्चर ऐसा हो गया ना कि
हम क्या इंटेलेक्चुअल स्टिम्युलेटिंग कोई डिस्कशन नजर ही नहीं आ रही नेशनल टेलीविजन पे।
नहीं, एक्चुअली लोग लोगों का कसूर है।
सर सोल्यूशन ओरिएंटेड भी कुछ नहीं है।
नहीं,
सिर्फ मैं यही सुनता आ रहा हूं कि तीस सालों से ये हो गया, पच्चीस साल पहले मुल्क नाजुक सूरत हाल पे था, अब भी नाजुक सूरत हाल पे है, उसने ये कर दिया, उसने ये। सोल्यूशन कहाँ है? सिंगापुर कहाँ है? मैं एक सिंगापुर के बंदे की एक बात सर, मैं इतना इंप्रेस हुआ कि जिसने सिंगापुर बदला, उसने उसने जाने से पहले कहा कि मेरे मरने के बाद मेरा कोई मॉन्यूमेंट ना बनाना इस मुल्क में, कि मेरे इर्द गिर्द कोई कल्ट फॉलोइंग ना डेवलप हो जाए, क्योंकि मैंने अपने लिए नहीं किया, मैंने इस मुल्क के लिए किया।
पहली बात जी
हम उनको क्यों नहीं स्टडी करके सोल्यूशन निकालते?
जी देखें, उसका तो खैर साइज बहुत छोटा है सिंगापुर का, और ये वाहिद आइलैंड था जो कि मलेशिया से, मले आइलैंड से अलग हुआ।
हाँ बिल्कुल।
अगर उसकी हिस्ट्री में मैं नहीं जाना चाहता, बट the point being, ये जो जो आप कह रहे हैं ना, ये जो चपेड़ों वाली बात होती है, मैंने पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा न्यूज़ चैनल्स लॉन्च किए हैं।
अच्छा, आप न्यूज़ चैनल्स भी लॉन्च करते
I have done all your top brands.
हैं?
आपका चैनल छोड़ के तकरीबन आपका हर कंपेटिटर, टॉप थ्री तो मेरे ही हैं।
What do you mean by launch? Like the whole
मैं उसकी पूरी यानी स्ट्रैटेजी के अंदर इन्वॉल्व होता हूँ, कम्युनिकेशन में, डिज़ाइन में, लुक एंड feel में।
from everything, पूरे मुल्क में जो नेटवर्क होगा, जो डी एस एन एन जीज होंगी, जो ऑफिसेज, एच आर, शोज।
जी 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 ए, वो भी जी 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 लॉन्च तक मैं ही होता हूँ। तो ऑडियंस का कसूर है ना, खुद सोचे मैं आज एक जमात में हूँ, आपके साथ बहस कर रहा हूँ, कल को दूसरी जमात में जाके इसके खिलाफ, और ऑडियंस अग्री कर रही। आपस में लोगों की लड़ाइयाँ हो चुकी हुई हैं आजकल, आपस में बातचीत बंद है, फॉल्ट लाइंस, एक घर के अंदर दो तीन जनरेशन के बीच में लड़ाई हो रही है। तो ये तो बिगाड़ है, ये तो मैं समझता हूँ कंप्लीट बिगाड़ है।
आपके पॉलिटिकल व्यूज इतने स्ट्रांग है, आपको कभी धमकी आई है? कोई बगैर नंबर प्लेट वाली गाड़ी आपके घर के बाहर आई हो, या आपको अभी धमकी आई हो, ਤੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਾਂਗੇ, ਬੜਾ ਤੂੰ ਬੋਲਣਾ ਹੈ, ਐਡਾ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਣਾ ਤੇ ਡੌਨ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ?
<laughs> आईएसआई का मारखोर मैंने डिजाइन किया था।
अच्छा, ओके ओके ओके।
<laughs>
इस मुल्क में ट्रू डेमोक्रेसी है?
पहली चीज है, सब इदारे भी मुल्क के हैं।
Hand on your heart sir, मुल्क में सर ट्रू डेमोक्रेसी चल रही है?
नहीं देखें, मैं आपको पहले ये बता दूं, पाकिस्तान डेमोक्रेसी है ही नहीं, हम थियो डेमोक्रेसी हैं। पहले तो ये क्लियर कर लें।
हम्म
आपकी कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीएम्बल में लिखा है जो दुनिया के किसी और कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीएम्बल में लिखा है कि गॉड is sovereign,
हाँ,
The universe belongs to almighty Allah, man is his vice regent. इंसान उसका नायब और खलीफा है। दुनिया की कोई कॉन्स्टिट्यूशन की किताब दिखा दें जिसमें यह लिखा हो। तो ये तो थियोलॉजी आ गई ना। अगर ये थियोसफी और थियोलॉजी आ गई तो ये फिर कंप्लीट डेमोक्रेसी जिसमें man is free, man is independent तो हो ही नहीं सकता।
है ही नहीं।
तो इसका मतलब है हम थियो डेमोक्रेसी हैं। पहली चीज तो ये हो गई। जहां तक बात कर रहे हैं ट्रू डेमोक्रेसी, ट्रू डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी में हम उसके बीच में हैं एज अ थियो डेमोक्रेसी। हम इसको कहते हैं पॉलिटिकल साइंस की जुबान में, हम ट्रांजिशनल डेमोक्रेसी में हैं, हम उस तरफ गामजन हैं। टाइम लगेगा। जिस डेमोक्रेसी को हम फॉलो करते हैं यूके की, वहां कब थी? वहां तो बैरन्स ऑफ सरे ने मना कर दिया था किंग को लगान देने से ना। उन्होंने क्या नारा लगाया था? नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। और जाके द बैरन्स ऑफ सरे वो खड़े हो गए और बादशाह मजबूर हुआ और पार्लियामान का वजूद आया। उनके यहाँ तो कॉन्स्टिट्यूशन रिटन भी नहीं है और उनकी एथिक्स आपसे ज्यादा स्ट्रांग है।
ये मज़े मज़े की बातें तो होती रहेंगी, लेकिन हमें लेनी है एक छोटी सी ब्रेक। इस तरह जाकर इस तरह आएंगे, आप कहीं मत जाइएगा। Keep watching Had Kardi with Momin Saqib. Welcome back. आज काफ़ी बातों की गहराई में हम चले गए हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, हमारे मुआशरे के लिए। तो ऑडियंस क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका, क्या करती हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। मरियम। मैं लेक्चरर हूँ कॉलेज में।
अरे क्या पढ़ाती हैं आप?
जी, इस्लामियात।
अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। क्या सवाल पूछेंगे आप?
आ, सर मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि आपकी आवाज़ इतनी इम्प्रेसिव है, तो आज तक आपकी आवाज़ पर कितने लोग फ़िदा हुए हैं?
लोग के लड़कियों की बात कर रही है, सही सही बता दें।
और
वो इस्लामियात पढ़ाती हैं, लोग रहने दें, लोग ठीक है।
और ये भी बताइएगा कि आपने कभी ऐसा हुआ कि अपनी आवाज़ से कभी किसी को डराया हो?
<laughs> देखिए, मैं वॉइस ओवर्स भी करता हूँ, मैं कोक स्टूडियो में भी I am a featured artist of Coke Studio. आवाज़ मैं समझता हूँ हर एक की अच्छी होती है, फ़र्क एक आ जाता है। और ये समझने की वाली बात, जब आप यहाँ से कनेक्ट करके बोलते हैं ना, मैं आपको गारंटी करता हूँ आपकी आवाज़ में सहर आ जाएगा। क्योंकि जब आप सच बोलते हैं ना, उस ये वाइब्रेशंस होती हैं, एनर्जी फॉर्म होती है। तो डराया तो किसी को नहीं है, लेकिन अगर कोई डर गया हो तो मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मेरी आवाज़ से कोई डर जाए। आ, ऐसा हुआ नहीं है वैसे। हाँ जी।
सर दूसरे सवाल से पहले मैं पूछना चाहूंगा कि आपने 19 साल की उम्र में शादी कर ली थी, तो वो घर वालों ने करवा दी कि खुद ही आपने ये डिसीजन लिया?
<laughs> जी जी। नहीं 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 नहीं, नहीं, लव मैरिज, लव मैरिज।
ये सुन ले जरा, लव मैरिज 19 साल की उम्र में ही कर छोड़ी।
हाँ, वो
तालियां। अब उठे हैं।
ये ये वाला क्लिप मैं भेजूंगा खास व्हाट्सएप।
आई जी नेक्स्ट क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप?
वालेकुम अस्सलाम। ठीक ठाक, आप सुनाएं?
मैं बेहतर हूँ पहले से। क्या करती है आप, क्या पढ़ती हैं, लाइफ में क्या करना है आपने?
स्टडी, आईसीएस, लॉ।
लॉ।
लॉ मेकर बनेंगी या लॉयर बनेंगी?
जज।
जज। ओ जज तो सारे ही करते हैं एक दूसरे को। सुबह मेरे दोस्त मुझे जज कर रहे होते हैं, क्या कर रहे हैं। मुल्क में बहुत जज हैं, आपने जज किया कभी किसी को? अच्छा चले पूछे सवाल पूछे।
आप इतनी मल्टीपल फील्ड्स में हैं, आपको सबसे ज़्यादा अच्छी फील्ड्स कौन सी लगती है अपनी?
वेरी गुड क्वेश्चन,
बहुत अच्छा सवाल है। मुझे कोई मेरी प्रेफरेंस नहीं है, कोई प्रेफरेंस नहीं है, लेकिन मैं हर उस अमल को मैं एंजॉय करता हूँ, क्योंकि ये जो भी काम मैं शुरू कर रहा होता हूँ मुझे उस वक्त पता नहीं होता उसका नतीजा क्या होगा, अवाम में मकबूल होगा, लोग पसंद करेंगे कि नहीं, आ, कोई डिज़ाइन कर रहा हूँ वो सक्सेसफुल होगा कि नहीं, कुछ लिख रहा हूँ, कोई शायरी कर रहा हूँ या कोई कोई चीज़ लिख रहा हूँ, एडिटोरियल लिख रहा हूँ। सो मुझे हर प्रोसेस पसंद है। शर्त यह है कि उसमें नीयत और सच्चाई होनी चाहिए, और मैं ये सच बता रहा हूँ। और ये शायद आज के ज़माने की फरसूदा बातें हैं, किताबी बातें हैं, लेकिन that's how I see, so I enjoy everything. हाँ जी जी।
मैं इसी से इनके सवाल को आगे लेके जाना चाहूंगा। आपका सब, आपने इतने ड्रामों में काम किया, आपका फेवरेट ड्रामा एक्सपीरियंस कौन सा था, या आपका फेवरेट ड्रामा जो देखने के बाद आपने वाकई कहा हो यार कमाल हो गया?
यार मुझे जो रिसेंटली अपना ड्रामा अच्छा लगा है वो था शनास, ग्रीन Entertainment पे आया।
शनास।
बड़ा सेंसिटिव था, स्लो बर्नर था, आवाम के मिजाज के ख़िलाफ़ था, यानी आवाम को बिरयानी खानी है और वो सुशी थी, तो इतना फ़र्क था प्लेटर का।
अरे
I enjoyed working with Sania Saeed because देखिए Sania का नाम सुनते ही जब मुझे ये रोल ऑफर हुआ था मैंने कहा मैं नहीं कर रहा।
what a legend.
तो यासरा रिजवी डायरेक्टर थी, उन्होंने कहा नहीं नहीं आपने करना, मैं कहा मैं नहीं करूँगा। उन्होंने कहा क्यों? मैंने कहा यार ये सानिया सईद और हाजरा यामीन जैसे सीरियस एक्टर्स जो थिएटर करते हैं और बहुत सीरियसली अपना काम करते हैं, ये उनके साथ ज़्यादती है कि मुझे, मैं शायद उनको वो हंड्रेड परसेंट एज अ कैरेक्टर ना दे पाऊँ तो उनको भी काम ख़राब होगा। तो उसने कहा नहीं मैं आप नहीं करना है। और जब मैंने किया फिर मुझे वाकई करना पड़ा। जब मैंने कुछ सीन्स हमारे देखे मेरे खुद गूज़ बम्स आए, मेरे रोंगटे खड़े हुए देख के।
उन दोनों के साथ सबसे बड़ी ज्यादती हुई थी जब मैंने अपना डेब्यू ड्रामा उनके साथ किया। सानिया जी मेरी वाइफ मदर बनी हुई थी और हाजरा मेरी वाइफ।
<laughs>
अब आप इमेजिन करें वो दोनों तो they are like उन amazing actors.
Very serious and good actors, lovely performers. जी जी अच्छा।
जी अस्सलाम वालेकुम।
जी अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
मैं ठीक, आप सुनाए क्या करते हैं,
मैं सर लेक्चरर हूँ कॉमर्स का।
क्या पढ़ाते हैं?
सर मैं कॉमर्स के सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ। कि आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या था, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त वो आपका मकसद, वो आप गोल जो था आपका, वो अचीव कर चुके हैं आप? और दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपकी आवाज़ जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, तो आपकी कोई फेवरेट पोइट्री या कोई सॉन्ग हमें अगर आप सुना दें तो।
अरे कॉमर्स के लेक्चरर आज फायर पे बड़े पक्की बात है, आप टीचर हैं, सवाल तो आपने स्टूडेंट्स वाला किया है।
शुक्रिया सर। Yes sir.
मैं अपने हिस्से का जो भरपूर काम करना था जब अल्लाह ने मुझे बाकी मैं कर रहा हूँ, करता हूँ, लेकिन जब हुकूमत में आया और मैं कर सकता था तो आप यकीन करें इस मुल्क की और माजरत के साथ जो नौकरशाही है ना, ब्यूरोक्रेसी, असल कल्प्रेट वो है।
हाँ, वो हिलने नहीं देते।
ये हम नाम लगाते हैं सियासी लीडरों का, तेरह चौदह साल टोटल पार्लियामेंटेरियन होते हैं, ब्यूरोक्रेसी मार देती है। तो ये मेरा रिग्रेट रहेगा। दूसरा मेरा रिग्रेट, ये मकसद मैं कभी नहीं कर पाऊंगा, और मैं समझता हूँ जुनैद जमशेद एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से वाहिद एक इतना खुश नसीब इंसान है, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत करे, बहुत प्यारा इंसान। आपको पता है वो नेशनल फ्लैग में लिपट के गया था, अपनी कब्र में उतरा है। अब मैं जो भी कर लूँगा, मैं समझता हूँ मुझे पाकिस्तान के झंडे में लिपटना नसीब नहीं होगा, और ये मेरे एक रिग्रेट्स में से एक रिग्रेट है। तो ये बस कई बार ऐसा होता है, आपको अपने साथ जीना पड़ता है। बल्कि मैंने अपने करीबी दोस्तों को कहा हुआ है, खैर है यार, अनऑफिशियल से ही मेरी कब्र में झंडे के साथ उतार देना मुझे। हाँ हाँ।
वेरी इंस्पिरेशनल सर। अब इनको कोई फाइनेंशियल एडवाइस तो दें लाइफ की, दो बार बैंकरप्सी आपने दी।
मैं फाइनेंशियल एडवाइस बिल्कुल नहीं दूंगा, because पैसे की मैंने मैं कब नहीं, मेरी एडवाइस लेंगे तो फिर उस तरह का आपको मादा चाहिए बर्दाश्त का।
नहीं सर, हम ये नहीं कह रहे कोई स्टॉक बता दें जो खरीदे हैं, वो जिगरा चाहिए। चले दे दें, कोई पता नहीं शायद किसी में हो।
मैं समझता हूँ कि पैसे के बस, पैसे को ज़रूरत समझें बस, उस हद तक के ज़रूरियात पूरी हो, हवस ना बन जाए। मेरा मेरा क्लियर है, यानी ज़रूरत तो सबको होती है, लेकिन मेरा ये मानना था, देखें मैं आपको सही बताऊं, अमेरिका में जब मैं था ना तो मैं होमलेस हो गया।
हैं,
जब मैं होमलेस हुआ तो छः महीने में रोडों पे सोया। मेरे लिए बहुत आसान था घर से पैसे मंगा लेना, लेकिन मैं नहीं चाहता था। तो मैं मैं दो दो तीन तीन दिन में ना कभी खाना खा लेता था। आप यकीन करें, आज भी ये जो काली कॉफ़ी पीता हूँ, ये इसलिए पीता हूँ कि कॉलेज में फ्री मिलती थी और पीने से भूख मरती थी।
आदत पड़ी हुई है।
तो आज मैं इसलिए पीता हूँ कि मुझे अपना वो ज़माना याद रहे और इंसान के अंदर जो वो आजिज़ी है वो बरकरार रहे। लेकिन मैंने तो वो जो मैं जिससे गुजरा हूँ, मैंने बहुत लोगों को कॉम्प्रोमाइज़ करते देखा, इसलिए पैसा वाहिद चीज़ है जिस पे मैं एडवाइस नहीं कर सकता। I make good money now, but उसके पीछे एक वो बहुत बड़ी sacrifice है।
Sir, what is good money in this country now?
Any money is good money as long as it is halal. हाँ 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 हाँ।
यार ये तो वो शेर को ही सुना उन्होंने कहा था।
शेर का कहा हुआ था।
हाँ,
आ, छोटा सा सुना दूं अगर। थोड़ी सी मोहब्बत से काम नहीं चलता ए फिराक, थोड़ी सी मोहब्बत से काम नहीं चलता ए फिराक, ये वो मामला है जिसमें सब कुछ या कुछ नहीं।
अरे
हाँ
आए जी लास्ट क्वेश्चन, मुझे फिर जरा अपने कुछ सवाल पूछे, इनको इन्होंने जाना भी आगे।
हाँ,
अस्सलाम वालेकुम। मेरा कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैं आपको एक सॉन्ग सुनाना चाहूँगी।
अरे सुनाए जी सुनाए।
अगर सुर में होगा तो बहुत अच्छा लगेगा, और अगर सुर नहीं हुआ तो मैं बर्दाश्त ज़रूर कर लूँगा।
जी, सुर में ठीक है। ਤੇਰੇ ਧੋਖੇ ਨੇ ਸੱਜਣਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਮੁਕਾਇਆ,
अदनान धूल का लिखा हुआ है ना
ਮੈਂ ਮਰ ਤੇ ਗਈ ਆਂ ਫਿਰ ਸਾਹ ਕਿਉਂ ਆਇਆ, ਜਗ ਨੂੰ ਰਵਾਇਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹਸਾਇਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ।
हाँ
ਤੇਰੀ ਯਾਦਾਂ ਸਹਾਰੇ ਮੈਂ ਜੀ ਤੇ ਲਵਾਂਗੀ, ਐ ਜ਼ਹਿਰ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਪੀ ਤੇ ਲਵਾਂਗੀ। ਇੱਕ ਗਮ ਤੂੰ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਗਮ ਆਪ ਪਾਲੇ, ਸਭ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਪਣਾ ਤੇਰੇ ਹਵਾਲੇ।
क्या बात है, वाह। आप क्या कहना चाहेंगे?
ये, मेरे बहुत अच्छे दोस्त ने लिखा है, कंपोज किया है अदनान धूल ने। सोच बैंड है उसका, वो और रब्बी करते हैं। Is one of the finest lyricists that I know, और आपने बहुत अच्छी कोशिश की है।
ये मज़े मज़े की बातें तो होती रहेंगी, लेकिन हमें लेनी है एक छोटी सी ब्रेक। इस तरह जाकर इस तरह आएंगे, आप कहीं मत जाइएगा। Keep watching Had Kardi with Momin Saqib. Welcome back ladies and gentleman, आ जाएं शो को लेकर चलते हैं आगे और इनसे पूछते हैं और भी कुछ सवाल। तोले बगैर बोलो की तरफ चलते हैं, जहां पे हम आपसे पूछेंगे कुछ सवाल और एक्सपेक्ट करेंगे कि जल्दी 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 आप हमें इनके दें जवाब। अगर इन लोगों की जिंदगी पे बायोग्राफी बने तो क्या टाइटल्स देंगे? ज़ियाउल हक,
जुल्मत की ज़िया,
ठीक, Zulfikar Ali Bhutto,
born to be hanged,
Waheed Murad,
chocolatey hero,
Pervez Musharraf,
<laughs> intervention,
Quaid Azam,
the greatest,
Narendra Modi.
the butcher of Gujarat.
एक ऐसी फिल्म जिसे देख के दिल में अपने आप से कहा हो काश मैं भी इस फिल्म में होता।
अगर ऐसी फिल्म हो जिस पे सलाहुद्दीन अयूबी हो, I would I would have love to be part of either Tipu Sultan as historic character और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी, दोनों पे बनी नहीं है पूरी तरह से। जी
वेरी नाइस। हमारी पॉलिटिक्स से ज्यादा सियासत हमारे शोबिज इंडस्ट्री में है।
बिल्कुल दुरुस्त दुरुस्त।
दुरुस्त। आपका पहला सेलिब्रिटी क्रश?
हाँ, डमी मोर।
अच्छा, क्या तालियां, ये बिल्कुल हम सेम है, हम सेम है।
हाँ।
ये मेरा बुढ़ापा है या मैं इनका बचपना? नहीं, बुढ़ापा नहीं, अभी वैसे अब जवान है, एज is just a number.
नहीं, नहीं, कोई कोई मसला नहीं। हाँ।
और वाकई इस पे अभी टाइम नहीं है, वरना यूथ पे हम बात करते कि यूथ तो एक्सपीरियंस से भी आ जाती है, छः साल के बच्चे से को भी आ जाती है जिसके माँ बाप ना रहे और छोटे बहन भाइयों के लिए उसको कुछ करना पड़े, तो बिल्कुल
नहीं, नहीं, मैं अपनी मर्जी से दाढ़ी सफ़ेद छोड़ता हूँ, मैं अफेंड नहीं होता।
बस ठीक है, थैंक यू सो मच।
हाँ,
सबसे पसंदीदा कॉमेडियन आपका पाकिस्तान में?
अब उमर शरीफ साहब थे।
उमर तालियां प्लीज, डिजर्व।
या उमर शरीफ, या, हाँ।
किस एक्ट्रेस के बाप का रोल मिला तो कभी नहीं करूंगा, सिर्फ हस्बैंड का रोल करूं?
नहीं, ऐसा कोई नहीं है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन में बड़ा फ़र्क होता है, तो I don't mind, I don't mind.
बहुत अच्छा जवाब कि ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन में बड़ा फर्क होता है।
I don't mind.
पाकिस्तान में जल्दी जल्दी करेंगे, अगर एक कामयाब पॉलिटिशियन बनना है तो तीन क्वालिटीज कौन सी लाजमी है?
झूठ झूठ झूठ।
अरे वाह, क्या बात है। कौन सा फैशन ट्रेंड जो आपको कभी पसंद नहीं आया?
वो मुझे कुछ आ, मर्द हजरात ख़वातीन के जोड़े पहनते हुए जो वो मुझे समझ नहीं आई, पसंद भी नहीं आई, समझ भी नहीं आई। हाँ जी, हाँ जी।
बेहतर। इन लोगों से अगर कोई सवाल करने का मौका मिले तो क्या पूछेंगे? शेख रशीद,
नहीं, कोई सवाल नहीं पूछूंगा।
सवाल ही नहीं पूछेंगे।
नहीं
शाह महमूद कुरैशी,
नहीं, उनसे भी सवाल नहीं पूछूंगा।
नेल्सन मंडेला से क्या सवाल पूछेंगे?
मैं उसके हाथ चूमूंगा।
क्या क्या बात, what
उसने सत्ताईस साल जेल में अपनी कौम के लिए गुजार के अपार्टाइड को ख़त्म किया साउथ अफ्रीका में। Great man, legacy. हाँ जी, हाँ जी।
true. पाकिस्तानी ड्रामाज में किस चीज की कमी है?
आई थिंक इंटेलेक्ट की।
इन द स्क्रिप्ट?
यस,
ठीक,
ये मैं बाय एंड लार्ज कह रहा हूँ, अच्छे तो बनते रहते हैं लेकिन overall, overall
of course, but of course very nice. तालियां तोले बगैर बोलो मैं।
हाँ
एक हमारा छोटा सा सेगमेंट है जिसमें एक डायलॉग है, वो आपको एक सर्टेन इमोशन में बोलना होगा। डायलॉग है, इस मुल्क में सब कुछ है, बिजली है, गैस है, पानी और खाने पीने की अशिया तो निहायत सस्ती हैं। यही प्यारी बात है इंग्लैंड की। ये आपने बहुत खुशी से नहीं कोई और कर लेते हैं।
नहीं, मैं बोल नहीं पाऊंगा, ये कोई और कर लो। नहीं,
Very nice, man of principles. आप समझ रहे होंगे,
मैं डायलॉग कोई वैसे ही सुना देता हूँ।
डायलॉग सुना दे कोई, कोक स्टूडियो का ही सुना दे,
ये है ना, कोक स्टूडियो का मुझे याद नहीं है बुल्ले शाह का, लेकिन बुल्ले शाह का मैं एक और शेर अगर बोलें सुना देता हूँ।
सुना दे प्लीज।
कल वो एक और शो में आपके पुराने में परसों मैंने बहुत अच्छा बुल्ले शाह का सुना दिया, वो लोग आख्या मजनू को तेरी लैला रंग दी काली वाला सुना दिया।
वाह,
हाँ, तो वो रिपीट हो जाएगा इसमें, है ना, कोई फ़र्क नहीं है।
कोई बात नहीं, कर देंगे। हाँ हाँ,
तो वो बुल्ले शाह का बड़ा खूबसूरत एक बयान है, वो एक शेर लिखते हैं और थॉट को बताते हैं कि ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਮਜਨੂ ਕੋ ਵੇ ਤੇਰੀ ਲੈਲਾ ਰੰਗ ਦੀ ਕਾਲੀ, ਮਜਨੂ ਇਹ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ, ਚਿੱਟੇ ਵਰਕ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅਤੇ ਸਿਆਹੀ ਰੰਗ ਦੀ ਕਾਲੀ, ਉਂਝ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਅੜ ਪਵੇ ਉਹ ਗੋਰੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਾਲੀ।
आए Thank you so much, thank you so much for coming. कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका Had Kardi का?
मेरा तो बहुत अच्छा रहा। आई एम सॉरी, मैं आपके वो जो हंसना गाना छलांगे हैं उसका मिजाज का हिस्सा नहीं रहा।
नहीं नहीं, हमने बड़ा एंजॉय किया है।
My apologies, but I love being here. I love being in your show. You had a wonderful audience. They sat through this. I, I, I appreciate the, the patience with which you <laughs> asked me questions and gave me an opportunity to express.
Of course, thank you so much.
बहुत अच्छा लगा और जो मैं डर रहा था वो मेरा डर दूर हो गया आपसे कि नहीं, आपने बहुत मैच्योरली हैंडल किया और मुझे अच्छा लगा कि you have the capacity to be a very versatile host. You are not just surface and shallow, you could dive deeper.
You are too, you are too kind, you are too kind.
So thank you for having me.
Thank you for coming, thank you for blessing us with your presence.
हाँ जी, my pleasure.
बहुत मज़ा आया।
बहुत शुक्रिया।
और इसी तरह मैं कहूँगा कि जिस तरह इन्होंने अपनी ज़िंदगी के थ्रू डाइवर्सिटी एक खुद भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं, उसका मैसेज भी पास ऑन कर रहे हैं, आप भी लाइफ में डाइवर्सिटी में बिलीव करें। You know, do whatever makes you happy as long as you not hurting people and keep growing in life, क्योंकि यही ज़िंदगी है।
एब्सोल्युटली।
वो शाहरुख भाई ने कहा था ना, क्या पता कल हो ना हो, keep smiling keep rocking, may you all live a long happy healthy life.
<laughs>
मिलता हूँ आपसे Had Kardi के अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, आई लव यू।